तो गर्मियों के मौसम में अगर घर की बनी ठंडी ठंडी आइसक्रीम खाने को मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। तो आप देख सकते हैं ये जो kulfi बनी है कितनी मलाईदार बनी है। तो मेरे बेटे को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। और इसे बनाने के लिए ना इसमें फ्रेश क्रीम और ना ही कॉर्नफ्लोर का यूज़ किया गया है, फिर भी एकदम क्रीमी बनेगी। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो जब भी आप घर पे आइसक्रीम या तो kulfi बनाएं तो कोशिश करिए कि हमेशा फुल क्रीम मिल्क ले, क्योंकि इसमें जो क्रीम की मात्रा होती है वो ज़्यादा होती है। जिससे हमारी जो आइसक्रीम है वो बाहर जैसे मलाई kulfi मिलती है मार्केट में वैसे ही बनेगी। तो एक लीटर फुल क्रीम मिल्क लिया है और गैस अभी बंद रखेंगे। और इसमें हम डालेंगे मिल्क पाउडर, तो वन फोर्थ कप जितना मिल्क पाउडर डालेंगे। और हमारी आइसक्रीम को एकदम नेचुरली क्रीमी और थोड़ी सी गाढ़ी बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे काजू का पाउडर। तो ये वन फोर्थ कप से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है, वन थर्ड कप जितना। और काजू को बस पल्स कर लेना है, बारीक पाउडर बना लेना है। और फिर इसमें हम डालेंगे कंडेंस्ड मिल्क, जिससे हमारी जो आइसक्रीम है वो एकदम ही क्रीमी बनेगी। और ये हाफ कप है और ये घर का बना हुआ कंडेंस मिल्क है। अगर इसकी रेसिपी आपको चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, इसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और ये मार्केट में भी बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो अभी सभी चीज़ों को हम कंबाइन करेंगे और गैस को ऑन कर लेंगे। और यहाँ पे जो फ्लेम है हमें लो रखनी है। तो मिल्क पाउडर, काजू का पाउडर और जो कंडेंस मिल्क हमने डाला था वो सभी चीज़ें अच्छे से कंबाइन हो गई है। और दूध को एक उबाल पे लाएंगे और इसे हम कंटिन्यूसली चलाते जाएंगे ताकि ये जो दूध है वो नीचे जले नहीं। और अभी इसमें हम डालेंगे कुछ नेचुरल फ्लेवर्स। तो केसर डालेंगे, केसर को मिक्स कर लिया है थोड़े से दूध में ताकि इसका जो कलर है वो एकदम बढ़िया निखर के आए। फिर इसमें जाएगा चॉप किया हुआ पिस्ता, ये वन फोर्थ कप है। और इसे भी अभी डाल देंगे ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए और पिस्ता जो है वो सॉफ्ट हो जाए और इसका जो फ्लेवर है ये दूध में अच्छे से मिक्सअप हो जाए। और इसके अलावा मैंने इसमें डाला है इलायची का पाउडर। और सभी चीज़ों को अच्छे से कंबाइन कर लेंगे। फ्लेम जो है लो रखेंगे। और ये जो साइड में आप देख रहे हैं इसका क्रीम है, तो क्रीम को हमें स्क्रेप आउट करते रहना है और वापस से इस दूध में डाल देना है। और ये जो प्रोसेस है इसे हमें रिपीट करते रहना है। क्रीम को हम स्क्रेप आउट करते जाएंगे। तो 10-12 मिनट के बाद आप देखोगे कि ये जो दूध है ये गाढ़ा होने लगेगा, क्योंकि इसमें हमने काजू का पाउडर डाला है, मिल्क पाउडर डाला है और केसर की वजह से इसका जो कलर है ये भी एकदम गोल्डन हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मिक्सचर है एकदम ही क्रीमी बन गया है और हल्का सा पतला है। तो इस स्टेज पे हम गैस को बंद कर देंगे। अभी इसे ज़्यादा नहीं उबालेंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। और इसे एक बोल में हम ट्रांसफ़र कर देते हैं, क्योंकि कढ़ाई में रखेंगे तो जो दूध है वो जल सकता है, क्योंकि कढ़ाई जो है वो गर्म है। तो इसको डाल दिया है एक बोल में। आप देख सकते हैं ये कितना क्रीमी लग रहा है।
बिना क्रीम और बिना कॉर्नफ्लोर के बनाया है फिर भी। और इसे हमें ठंडा होने देना है। तो अभी ये रूम टेम्परेचर पे आ गया है और ये हल्का सा गाढ़ा भी हो गया है। अगर आपको लगे कि जो मिक्सचर है बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है तो थोड़ा सा दूध आप इसमें डाल के हल्का सा पतला कर सकते हैं। और अभी मैंने यहाँ पे लिए है kulfi मोल्ड। तो ये जो icecream का मिक्सचर है इसे हम इस kulfi मोल्ड में भर लेंगे। तो अगर आपको ये एकदम मलाईदार kesar pista kulfi की रेसिपी पसंद आ रही है तो जल्दी से कमेंट में यमी टाइप कर लीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, पेज को फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर लीजिए। तो यहाँ पे ये जो kulfi मोल्ड है इसको हमने भर लिया है icecream मिक्स से और बाकी का ये जो मिक्सचर है इसे डाल देते हैं एक कप में। तो कोई भी सिरामिक कप या तो अगर आपके पास मिट्टी का बर्तन है तो उसमें भी आप इसे जमा सकते हैं। ऊपर से डाल देंगे थोड़े से पिस्ता के स्लाइसेस और इसे हम कवर कर देंगे एक एल्यूमिनियम फॉइल से और इसे फ्रीज़ कर लेते हैं कम से कम आठ घंटे के लिए, या तो आप इसे ओवरनाइट भी फ्रीज़ करके रख सकते हैं। तो ये अच्छे से जम चुका है, मैंने इसे ओवरनाइट फ्रीज़ किया था। तो थोड़ी देर के लिए ऐसे ही बाहर रखेंगे ताकि ये जो kulfi है ये आसानी से अनमोल्ड हो पाए। और ये देखिए हमारी एकदम रबड़ीदार icecream बन के तैयार है। तो आप भी अगर इसे एक बार बना के ट्राई करोगे तो आपको पता चलेगा कि ये कितनी ज़्यादा टेस्टी और क्रीमी बनती है और इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव का यूज़ नहीं किया गया है। बच्चे बड़े सब इसे शौक से खाएंगे और गर्मियों में तो ऐसी ठंडी ठंडी चीज़ें बनाना बनता ही है। तो रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट में यमी टाइप करिए, पेज को फॉलो करिए। तो चलिए जल्द मिलेंगे एक और ऐसी यमी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।